sbi clerk की जो भी विद्यार्थी तैयारी कर रहे हैं उनके लिए आज का ये वीडियो बड़ा ही महत्वपूर्ण है। देखिए, मैंने आज से आपके बारे में क्या सोचा है कि चूँकि हमारा एग्ज़ाम अभी थोड़ा समय तो है, तो हम quant को लेकर, मैथ्स को लेकर कुछ ट्रिक्स के बारे में बात करेंगे, है ना, और एक एक ट्रिक्स को सीखेंगे कि कैसे कम से कम समय में हम क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे 11 के मल्टीप्लाई की ट्रिक्स के बारे में, यानी किसी भी संख्या में अगर आप 11 से गुणा करते हैं तो वो कम से कम समय में कैसे कर सकते हैं। तो देखिए, मैं कुछ नंबर्स यहाँ पर लिख सकता हूँ। जैसे सबसे पहले मैंने लिखा 22, हाँ, उसके बाद दूसरा नंबर हम लिख सकते हैं यहाँ पर 24, तीसरा नंबर हम लिख सकते हैं 28। अभी बस आपको देखते चलना है। चौथा नंबर हम लिख सकते हैं 32, पांचवा नंबर हम लिख सकते हैं 34 और छठा नंबर हम लिख सकते हैं 38। ये सभी 11 से मल्टीप्लाई आपको करना है, ठीक है। सभी को हम 11 से मल्टीप्लाई करेंगे और समझेंगे कि कैसे कम से कम समय में इस ट्रिक का उपयोग करना है और कैसे bank exam में इस ट्रिक का उपयोग किया जाता है। समझिए, ये एक सिंपल सी है, हो सकता है आपको पता हो, लेकिन अभी आपको समझना है। अब देखिए, जब भी 11 का गुणा किसी भी संख्या में किया जाता है, अगर संख्या दो डिजिट की हो तो उसे कैसे करना है। सबसे पहले जैसे ये वाला इकाई अंक है तो उसे ऐसा ही लिख लीजिए, इधर वाला जो दहाई अंक है उसे भी वैसा ही लिख दीजिए, ठीक है। और इन दोनों अंकों को जोड़ दीजिए, दो और दो चार। तो हमारा इस प्रश्न का जो आंसर है वो आ गया 242। कितना सिंपल है, है ना। ठीक है, ऐसा ही आपको क्या करना है, ये वाली जो डिजिट है पहली वाली, इसे ऐसा लिख लीजिए, दूसरी डिजिट को वैसा लिख लीजिए और बीच में जगह रख दीजिए और इन दोनों को ऐड कर दीजिए, चार और दो छः। तो इस प्रश्न का आंसर आ गया 264। नेक्स्ट बढ़ते हैं 28। तो देखिए, इकाई वाले अंक को आप वैसा ही लिख दीजिए, दहाई वाले अंक को वैसा लिख दीजिए और इन दोनों को जोड़ दीजिए। तो यहाँ पर जोड़ने पर क्या आएगा, 10। अब यहाँ पर मेन बात समझने की क्या है, जब भी ऐसी संख्या आ जाए जैसे 10 है तो सिंगल डिजिट को काउंट करना है, जीरो को काउंट किया, एक हासिल आया, एक को आगे वाली संख्या में जोड़ दीजिए, यानी 803 इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट बात करते हैं 32। 32 का मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, इकाई वाले अंक यानी दो को वैसे ही लिख दिया, दहाई वाले अंक को लिख दिया और इन दोनों को ऐड कर दिया, तीन और दो पाँच, थ्री फिफ्टी टू, तीन सौ बावन इस प्रश्न का सही आंसर हो गया। कितना सिंपल है यार, ऐसे अगर हम करेंगे तो। और 11 का मल्टीप्लाई जैसे हमने देखा, आंसर आने शुरू हो गए। चार को वैसे ही लिखा, तीन को वैसे ही लिखा और इन दोनों को ऐड कर दिया, चार और तीन सात, तीन सौ चौहत्तर, थ्री सेवेंटी फोर। अब धीरे धीरे आपका दिमाग इतने अच्छे तरीके से काम करने लगेगा। इसमें जैसे आप क्या करेंगे, ये एट लिखा, एट और थ्री को काउंट किया यानी जोड़ा, आठ और तीन ग्यारह, हासिल एक, ये वाली जो संख्या है तीन में एक जोड़ दिया, चार, चार सौ अट्ठारह इसका आंसर हो गया। तो इस तरीके से हम इस ट्रिक का उपयोग करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये ट्रिक पसंद आई होगी। आ, अब बात करते हैं अगली वाले उसमें, यानी अगर यही डिजिट थोड़ा सा बढ़ के आ जाए, जैसे कि टू वन टू इंटू ग्यारह, यानी थ्री डिजिट फोर डिजिट में आ जाए तो कैसे करना है। फोर वन फोर इंटू ग्यारह, एट टू थ्री इंटू ग्यारह। इसके बाद आगे बात करते हैं, एक और प्रश्न लेते हैं, सिक्स टू थ्री इंटू ग्यारह। चलिए इन वाले प्रश्नों को हम देखते हैं और समझते हैं कि इनका आंसर हमें कैसे देना चाहिए। अब एक बात समझिए, अभी मैंने जो ट्रिक आपको समझाई, क्या आप उस ट्रिक को समझे या नहीं? अगर समझे हैं तो कमेंट बॉक्स में आपको पहले इन चार से पाँच क्वेश्चन का आंसर डालने हैं। Forty two into eleven, thirty six into eleven, इसी ट्रिक के हिसाब से लिख करें ना, और ट्वेंटी एट इंटू इलेवन, इन तीन प्रश्न के आंसर आपको डालने हैं। चलिए इनको देखते हैं। तो हमने क्या कहा था, ठीक वही ट्रिक, इकाई वाले अंक को इधर लिख दीजिए, लिख दिया, इधर जो लास्ट वाला अंक है उसे लिख दीजिए। अब इन दोनों को जोड़िए, दो और एक तीन, अब इन दोनों को जोड़िए, दो और एक तीन, यानी तेईस बत्तीस इस प्रश्न का सही आंसर होगा, टू थ्री थ्री टू। अगले प्रश्न को देखते हैं, चार सौ चौदह का गुणा ग्यारह में करना है तो इकाई वाले अंक को वैसा ही लिख दिया, इधर वाला जो लास्ट अंक है उसे भी वैसा ही लिख दिया, यानी चार और चार। अब इन्हें ऐड कर दीजिए, चार और एक पाँच, चार और एक पाँच। ये आप किसी भी नंबर में लगा सकते हैं, तो पैंतालीस चौवन इसका सही आंसर है प्यारे साथियों। आगे की ओर बढ़ते हैं, eight two three into eleven, तो इकाई अंक को यानी तीन को लिखा, इधर एट को लिखा, अब इन्हें जोड़ दीजिए, तीन और दो पाँच, आठ और दो दस। अब यहाँ पर दस था, हासिल एक आया, इस एक को एक में आठ में ऐड कर दीजिए, यानी थ्री फाइव ज़ीरो नाइन इसका सही आंसर होगा। अगला और लास्ट प्रश्न आज का देखते हैं, सिक्स छः सौ तेईस, तो इकाई अंक को वैसा ही लिखा, सिक्स को यानी लास्ट डिजिट को लिखा, अब इन्हें ऐड कर दीजिए, तीन और दो पाँच, छः और दो आठ, यानी अड़सठ तिरपन, सिक्स एट फाइव थ्री इस प्रश्न का सही आंसर होगा। अच्छा, अब मेरी ट्रिक एक बात समझिए, मैं इस प्रश्न को होता तो कैसे करता, अब इसको और समझिए। जैसे मैंने लिखा four two two eight nine आ, अभी ये बड़ी डिजिट है, ठीक है, इंटू इलेवन अगर ये मेरे सामने रहता तो मैं इसे कैसे सोल्व करता। मैं सबसे पहले लिखता नौ को, फिर इसको ऐड करता नौ और आठ सत्रह हासिल एक, फिर इसको ऐड करता आठ और दो दस और एक हासिल का था तो ग्यारह हासिल एक, फिर दो और दो चार और हासिल का एक पाँच, ठीक है, चार और दो छः और ये आ गया चार लास्ट में। मैं इस तरीके से इस प्रश्न को सोल्व करता। तो उम्मीद है आप भी इसी तरीके से सोल्व करेंगे और अगर आपको ट्रिक सही लगी है तो कमेंट करके बताएं। हम ऐसी ही ट्रिक्स के बारे में बात करेंगे कि कैसे कम से कम समय में आप क्वेश्चंस को सोल्व कर सकें। लगभग 30 से 40 तो महत्वपूर्ण ट्रिक्स है जिनके बारे में हम बात कर सकते हैं और आपको इनके ऊपर प्रश्न सोल्व करने हैं। धन्यवाद।